ओकाद, किसी पर तो सब कुछ डिपेंड करता है, कि तुम्हारी ओकाद क्या है, कितना खराब लगता है न, जब कोई हमें भाव नहीं देता, इग्नोर करे तो, मैं तिन ऐसी चीजे बताऊंगा, जिनको अगर तुमने एक बार सीक लिया, तो जो तुम्हें भाव नहीं देते इग्नोर करते हैं, उन सालों को पता चल जाएगा कि तुम चीज क्या हो, एक गुजारिस करना चाता हूँ, भले मेरे इस वीडियो को आज तुम लाइक मत करो, लेकिन कमेंट बॉक्स में लिखो, जो मुझे इग्नोर करते हैं, उन सालों को मैं एक दिन अपनी आउकाद दि समझते हैं, आज में उन सब की वाट लगाऊंगा जो तुमें इग्नोर करते हैं, बस तुम एक बार इस चीजों को करके देखो, जो मैं अभी तुमको बताने वाला हूँ, जो लोग तुमें इग्नोर करते हैं, वो भी तड़प उठैंगे से बात करने के लिए, तीन चीज वो ऐसे रियक्ट करेगा जैसे तुमने उसके साथ कितना बड़ा अन्याई कर दिया वो करे तो सही और तुम करो तो गलत आखिर ये कहा का नियाई लेकिन तुम्हें इसी चीज को अपनी पकड़ बनानी है जो तुम्हारे साथ जैसा करता है तुम भी उसके साथ वैसा ही करो अगर वो तुम्हारे मैसेज का रिपलाई नहीं देता तो तुम भी उनलाइन आकर उसके मैसेज का रिपलाई मत दो अगर तुम्हारे फ्रेंड्स तुम्हें इग्नोर कर रहे हैं तुम पर धियान नहीं दे रहे हैं तुम भी उन्हें धियान मत दो दूर हो जा उनके सामने इगनोर तो कर दोगे लेकिन मन ही मन उनसे बात करने के लिए उतावले होते रहोगे रिटन बिहेवियर से मेरा मतलब यह नहीं था कि तुम्हें सिर्फ दिखावा करना है बल्कि सच में उन्हें इगनोर करना है थोड़ी सबर रखो उनका धिहान तुम पर जरूर आएगा ले सिर्फ लोगों के नजरों में नहीं उनके दिलों दिमाग में छाजाओ जैसा मैंने बताया जब तुम उइसा करोगे तो देखना वो यह जरूर कहेंगे कि यार तुमको हो क्या गया है आज कल तुम थोड़ा बदल गया है बस यही चीज तो चाहते थे कि उनका भी धिहान ह कि मैं बदल नहीं गया हूं बलकि अपने कामों में विजी हो फिर वो पूछेगा कैसा काम कहां विजी हो तो कहना कि वक्त आने तो खुद पता चल जाएगा वीडियो के आखिर में मैं भी यही कहना चाहता हूं कि एक बार इन तिन चीजों को फॉलो करके देखो देखकर है जान रह जाओगे ऐसा रिजल्ट मिले